Maah 7 साल पहले arvind kejrivwal के नेतित में बनी आमादमी पार्टी ने दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी होने का दावा करने वाली बिजेपी को दिल्ली में करारी मात दे इस तरह से बीजेपी की दिल्ली में 22 साल के सत्ता के वनवासों खतम करने की कोशिशे धरी की धरी रह गई इस तरह से बीजेपी का वनवास 5 साल का इजापा और हो गया बिजेपी को आम आदमी पार्टी ने लगातार दूसरी बार शिकस्त दी और भाजपात दोनों बार डबल डिजिट भी पार नहीं कर सकी दिल्ली में फिर से आम आदमी पार्टी को मिली प्रचंड जीत ने बिजेपी की रणनीती पर सवाल खड़े कर दिये अन्ना आंदोलन से निकले अर्विंद केजरिवाल की आम आदमी पार्टी गठन के महसास साल हुए हैं कह सकते हैं कि आपका सियासी अधार दिल्ली तक ही सीमित है और थोड़ा बहुत पंजाब में वहीं बिजेपी की 12 करोड से जादा सदस्त हैं और मुझूद समय में बिजेपी या उसके सहयोग्यों की 16 राज्यों में शरकार है ऐसे में बिजेपी ने दिल्ली की सल्तनत पर काबिज होने के लिए अपने सभी बड़े मेताओं ने प्रचार में उतारा था लेकिन केजरिवाल के विजई रत को नहीं रोक सके आम आदमी पार्टी के मुफ्त बिजली, पानी वा महिलाओं को डी टी सी में फ्री यात्रा के मुद्दे का बिजेपी कोई तोड नहीं निकाल सकी हाला कि बिजेपी ने साहिन बाग को भी मुद्दा बनाया और इसका उसे लाग भी मिला लेकिन इतना नहीं कि वह आम आदमी पार्टी से बराबरी का मुकाबला कर सके जिस तरह से 2019 के लोकसभा चुनाओं में नरेंद्र मोदी के साथ हुआ था ठीक उसी तरह दिल्ली में अरविंद्र केजरीवाल के लिए रहा कि फैक्टर ने काम किया आम आदमी पार्टी ने बेहत चतुराई से दिल्ली के मंदाताओं को समझाया की बीजेपी के पास केजरीवाल के जगा लेने के लिए कोई योग सक्सियत है ही नहीं पिछले छे माँ के दौरान केजरीवाल सरकार ने और मुफचीजों की घोश्रा की जिसमें बसों और मैट्रों में महिलाओं और विध्यार्तियों को मुफच यात्रा सामिल है इसके चलते महिलाओं के बीच केजरीवाल की पकड मजबूत होई